हाज हम बनाने जा रहे हैं आम के लड्डू इसे बच्चे बड़े बड़े चाव लो का अवस्टे अच्छ ृण मिल जाते हैं इसलिए आप आम के लडू जरूर बनाएं के खाएं कुछ ही मिन्टों में आप अपने किचन में त्यार कर सकते हैं कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और साइड में दिए कि बेल बटन को दबाना ने भूले था कि अगली जान करिया आपको समय पर मिले इस माई डिस माई तरका तरफ से नमस्कार आज हम बनाने जा रहे ही आम के लडू यह देखिए दोस्तों आम के लडू बहुत ही थोड़ी चीनी लिए है और चीनी आप आपकी आप सिता नुशार लेग सकते ही और थोड़ी इलाची पाउडर लिया है और 200 ग्राम नारिल पाउडर लिया है कि सबसे पहले आम के पल्प में उनको जार में डालेंगी और ग्राइंड करेंगी यह दी है इस प्रगार से एक करके पीस डालेंगी इसका से ग्राइंड करेंगी आम के पल्प को अच्छे तरह है ग्राइंड कर लिया है इदी के सबसे पहले पेंड में जो आम का गोल है वो डॉलिंगी इदी कि इसको अच्छे जिमिलाएंगी इदी ऊच्छे जाते घ्राइंड के आम की पल्प को पहलसात मिंट के लिए अच्य त्यार करेंगी इसी फुरकार से चलभाणा प्ड़ाज से अब इसमें जो बबल निकले बंद हो जाएं तो हम सबसेंगे कि इसमें जो मुष्चर है वो नहीं रहा और बहुत ही अच्छे लड़ू बनकर तयार होंगे तो बहुत ही अच्छे से पका है अब इसमें इलाइची पाउडर रा लेंगे इसको भी अच्छे से मिलाएंगे दोस्तों यह देखिए अच्छे बड़े चाव से खाते हैं आम के लड़ू और स्वास्ते के लिए बहुत ही लाप दाएक होती ही देखिए दोस्तों आमका पेश्टर जो बहुत ही अच्छे से पकतर त्यार हो गया है अब गेस बंद कर दें देखिए और आ couch के लिए इस खटणा और देखिए देखे दोस्तों आम के लोड़कम नकलिया है कि अब इसके लड़ू बनाएंगी वह थियार हुआ है कि यह दिखिए दोस्तों अ मिलिए वह थिएच्छे मिनी लिद्डोव circular मिन months light आद के पहले थोड़ग केंद आखे सब्सक्राइब कर सकते हैं कि इस प्लकार से थोड़ा नारियर पार्पर लगायां आखे दोस्तों निस परकार से एक एक करकी और लडू बनाएंगे बहुती आसानी दू मोंनाएं ही मितखिए आम के लड़ो बनकर त्यार हो चुके हैं अब इसे आप अपने बच्चों को यह मैमानों को खिला सकते हैं बहुत अच्छे लड़ो बने हैं दोस्तों यह रिष्पी आप जनुब बना करें चखें और इसका आनद उठाएं यह देखें दोस्तों गर्म एक्षिजन में आम खुब आते हैं और बहुत ही अच्छे आम पके हुए आम मिलते हैं इसलिए अच्छा दोस्तों अगर आम के लड़ो बनाने की विदी अच्छी लगी हो तो जुरूर अपने दोस्तों को शेर करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें और बेल बटन वसी दबाएं तक एक लिजान करें आपको समय पर मिले अच्छा धन्यवाद